नमश्कार दोस्तों, तुरई की सिंपल सबजी तो सगने खाई है, परन्तो आज हम आपको भर्मातरोई, स्टप तुरई कैसे बनाई जाती है वो बताने जा रहे हैं, यह बहुत ही टेस्टी बनती है, तो चलिए देखते हैं किस तरह बनाई जाती हैं? भर्वाते रोई के लिए चाहिए हमें कटा हुआ प्याज, लेसुन, अद्रक, धनिया पाउडर, गरम मसाला, नमक, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, पंच पूरन या भर्वा मसाला, सर्सो का ते और अमचुर पाउडर सबसे पहले तुरई को हम धो के साफ कर लेंगे, और इदी बड़ी जादा बड़ी तुरई है, तो उसको हम दो भागो में बाट लेंगे, और बीस से जो है, ऐसे चीरा लगा कर रख लेंगे, इसी में हमें मसाला भरना है, सारी तुरई को जो है, हम ऐसे चीरा लगा कर रख ल है 2 टेबिल स्पून हम ऑईल डाल देते हैं सरसो का तेल आप कोई भी ऑईल इस्तमाल कर सकते हैं मैं मस्टर्ड ऑईल इस्तमाल कर रही हूँ इसको थोड़ा गरम हो जाने दीजिए अच्छे से ये देखें तेल हमारा गरम हो चुका है इसमें हम डालेंगे लहसुन प्याज और अध्रक उनकीयों को अच्छे से भून लेना है ये प्याज लेसन अध्रक हमारा हो गया है जैसा कि भरवात दरोई के लिए चाहिए जो प्याज हमने भूना है उसको ठंडा हो जाने पर पीस लेना है इसको दरदरा पीसना है इसको हमने इस जार में निकाल लिया अब इसमें हम जो है बाकी मसाले एट करेंगे इसमें मिलाया हमने तू टीस्पून घनिया पौडर हाफ टीस्पून हल्दी पौडर हाफ टीस्पून लाल मिर्च पौडर नमक स्वादनुसार गरम मसाला वन टीस्पून और सबसे ज़रूरी है पंच खोड मसाला जिसे हम भरवा मसाला भी बोलते हैं इसके अंदर है राई, सौफ, मेथी, जीरा और हींग तो इसको हम डालेंगे टूट टीस्पून भरके थोड़ा सा और डाल देती हूँ और इसमें हमने फोड़ा सा डाला अमचूर पाउडर अब इन सब को जो है मिक्स कर लेना है अच्छे से इसके अंदर जो हमें मसाला ये भर देना है अच्छे से भर कर ऐसे दबा कर जो एक्स्ट्रा है वो निकाल देना है तुरई हमारी भर कर पकने के लिए तयार है अब इसको हम पका लेंगे अब दो चम्मत जो है टू टेबिल स्पून हम जो है सरसो का तेल डाल रहे है तेल हमारा तयार हो चुका है अब इसमें हम जो है भरी हुई तुरई डालेंगे बीद बिश्टे ना आपको ये तुरई उलगते पलगते रहना है ताकि इस तारों तरफ से अच्छे चे पाक जाए गैस को धीमी आँच पे रखना है इसको फिर से पलट देना है तुरई तुरई हमारी तयार हो रही है हरवा तरोई हमारी पग गई है इसको हम निकाल लेते हैं इसको हमारी तुरई तुरई दुरई तुरई तुरई जाए